दोस्तों, इन दोनों संकुल में क्या अंतर होता है? अष्टफलकीय संकुल में ईजी कक्षक की ऊर्जा अधिक होती है, जबकि चतुष्फलकीय संकुल में ईजी कक्षक की ऊर्जा कम होती है और टी टू जी की ऊर्जा अधिक होती है। यहाँ पर उल्टा होता है और दोनों की ऊर्जा में अंतर को डेल्टा टी लिखा जाता है और टी का मतलब टेट्राहेड्रल होता है। चतुष्फलकीय संकुल की विपाटन ऊर्जा को इस तरह से लिखा जाता है। और एक और अंतर होता है, यहाँ पर विपाटन ऊर्जा निकालने की आवश्यकता नहीं होती। चतुष्फलकीय संकुल में सदैव विपाटन ऊर्जा का मान युग्मन ऊर्जा से कम होता है। मतलब ईजी कक्षक से टी टू जी कक्षक में इलेक्ट्रॉन को जाने के लिए कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है, परंतु इलेक्ट्रॉन का जोड़ा बनाने के लिए अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है। युग्मन ऊर्जा अधिक होती है और विपाटन ऊर्जा कम होती है। यहाँ पर लिगेंड दुर्बल हो सकता है, प्रबल हो सकता है, दोनों ही स्थितियों में विपाटन ऊर्जा का मान युग्मन ऊर्जा से कम होता है। इस बात को याद रखना। दोस्तों, ये दोनों अष्टफलकीय संकुल होते हैं क्योंकि इनकी समन्वय संख्या छह होती है। केंद्रीय धातु और लिगेंड इनके बीच बने हुए उपसहसंयोजक बंधों की संख्या को समन्वय संख्या कहा जाता है। और जब समन्वय संख्या छह होती है तो अष्टफलकीय संकुल बनता है और इनकी आकृति अष्टफलकीय होती है। तो इन दोनों संकुल आयनों को C F T सिद्धांत की सहायता से समझते हैं। सबसे पहले आपको कोबाल्ट की ऑक्सीकरण अवस्था को ज्ञात करना होता है, तो इसकी ऑक्सीकरण अवस्था को एक्स मान लेते हैं। एन एच थ्री उदासीन लिगेंड होता है और उदासीन लिगेंड की ऑक्सीकरण अवस्था जीरो होती है। यहाँ पर लिगेंड की संख्या छः होती है और सभी लिगेंड की ऑक्सीकरण अवस्था जीरो होती है। किसी उदासीन अणु या आयन में उपस्थित सभी तत्वों की ऑक्सीकरण संख्याओं का योग उस पर उपस्थित आवेश के बराबर होता है। मतलब कोबाल्ट की ऑक्सीकरण अवस्था और एन एच थ्री की ऑक्सीकरण अवस्था, इन सभी की ऑक्सीकरण अवस्थाओं को हम जोड़ते हैं तो इनका योग इस पर उपस्थित आवेश के बराबर होगा।
और x का मान निकालते हैं तो x का मान प्लस तीन प्राप्त होता है। यहाँ पर कोबाल्ट की ऑक्सीकरण अवस्था को x मान लेते हैं और फ्लूओरिन की ऑक्सीकरण अवस्था माइनस वन होती है, इसकी संख्या छः होती है और इनको जोड़ देते हैं और पूरे आयन पर उपस्थित आवेश के बराबर कर देते हैं। यदि यहाँ पर जीरो आवेश होता तो जीरो के बराबर लिखते हैं, परंतु यहाँ पर माइनस तीन आवेश है तो इन तत्वों की ऑक्सीकरण अवस्थाओं का योग इस माइनस तीन के बराबर होगा। तो x का मान निकाल सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, केंद्रीय धातु की ऑक्सीकरण अवस्था को ज्ञात करने के बाद इस धातु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखना है। कोबाल्ट का परमाणु क्रमांक सत्ताईस होता है और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास argon three D seven four S two होता है। परंतु दोस्तों यहाँ पर कोबाल्ट उदासीन होता है, इस धातु पर कोई आवेश नहीं होता है और इसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या सत्ताईस होती है। सात इलेक्ट्रॉन डी डी उपकोष में होते हैं और दो इलेक्ट्रॉन एस उपकोष में होते हैं। यहाँ पर चार बाह्यतम कोश होता है और इस आयन में कोबाल्ट प्लस तीन ऑक्सीकरण अवस्था में होता है, कोबाल्ट प्लस तीन अवस्था में होता है। प्लस तीन का मतलब इस कोबाल्ट में तीन इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, तो यहाँ से हम तीन इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल देते हैं और इलेक्ट्रॉन सबसे बाह्यतम कोश में से बाहर निकाले जाते हैं, तो दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से हटा देते हैं। एस उपकोष में इलेक्ट्रॉन की संख्या जीरो हो जाती है और एक इलेक्ट्रॉन डी उपकोष में से हटा देते हैं, तो डी में इलेक्ट्रॉन की संख्या छः हो जाती है और बाकी विन्यास को लिख देते हैं। यह C O plus three ion का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है और यहाँ पर कोबाल्ट इस अवस्था में होता है, तो इसी विन्यास का उपयोग करना होता है। हमें केवल डी कक्षक की आवश्यकता होती है क्योंकि C F T सिद्धांत में डी कक्षकों का विपाटन होता है। तो सबसे पहले हमें देखना होगा कि एन एच थ्री कौन सा लिगेंड है। एन एच थ्री प्रबल लिगेंड होता है और प्रबल लिगेंड की उपस्थिति में विपाटन ऊर्जा का मान अधिक होता है और युग्मन ऊर्जा का मान कम होता है, तो इलेक्ट्रॉन का युग्मन होता है। सबसे पहले टी टू जी कक्षक में इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं, इलेक्ट्रॉन का युग्मन किया जाता है और उसके बाद शेष इलेक्ट्रॉन को ई जी कक्षक में भरा जाता है। तो यहाँ पर डेल्टा ओ का मान युग्मन ऊर्जा से अधिक है और डी कक्षक में कुल छः इलेक्ट्रॉन होते हैं।
और जब इन पांचों कक्षक के समीप एन एच थ्री लिगेंड आता है तो पांचों कक्षक दो भागों में टूट जाते हैं, टी टू जी कम ऊर्जा वाले कक्षक और ई जी अधिक ऊर्जा वाले कक्षक। यहाँ पर डी में छह इलेक्ट्रॉन है और इन छह इलेक्ट्रॉन को इनमें भरना होता है। सबसे पहले इलेक्ट्रॉन कम ऊर्जा वाले कक्षक में भरे जाते हैं और उसके बाद अधिक ऊर्जा वाले कक्षक में भरे जाते हैं, परंतु यहाँ पर युग्मन ऊर्जा कम होती है तो टी टू जी कक्षक में जब इलेक्ट्रॉन भरते हैं तो जोड़ा भी बनाते हैं छह इलेक्ट्रॉन। सबसे पहले प्रत्येक कक्षक में एक एक इलेक्ट्रॉन भरा जाता है और उसके बाद इलेक्ट्रॉन का युग्मन करते हैं, जोड़ा बनाते हैं। अब हमारे पास इलेक्ट्रॉन उपलब्ध नहीं है। यदि डी में सात इलेक्ट्रॉन होते तो जोड़ा बनाने के बाद छह इलेक्ट्रॉन टी टू जी कक्षक में जोड़ा बना लेते और सातवां इलेक्ट्रॉन ई जी कक्षक में चला जाता। तो यहाँ पर युग्मन पहले होता है और जब टी टू जी कक्षक में सभी इलेक्ट्रॉन जोड़ा बना लेते तो अतिरिक्त इलेक्ट्रॉन ई जी कक्षक में भरे जाते हैं। इस बात को याद रखना। कोबाल्ट का विन्यास टी टू जी कक्षक में छह इलेक्ट्रॉन और ई जी कक्षक खाली होता है। यह कोबाल्ट का विन्यास है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है। युग्मित इलेक्ट्रॉन, युग्मित इलेक्ट्रॉन, युग्मित, सभी इलेक्ट्रॉन युग्मित होते हैं। यहाँ पर अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं होता है। दोस्तों, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या को एन से प्रदर्शित करते हैं और यहाँ पर अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या जीरो होती है। और वे सभी पदार्थ जिनमें सभी इलेक्ट्रॉन युग्मित होते हैं प्रतिचुंबकीय होते हैं, चुंबकीय क्षेत्र में प्रतिकर्षित होते हैं और इनके चुंबकीय आघूर्ण का मान जीरो बोर मैग्नेटॉन होता है, चुंबकीय आघूर्ण जीरो होता है। अभी मैं आपको बताने वाला हूं कि चुंबकीय आघूर्ण कैसे निकाला जाता है। और वे सभी पदार्थ जिनका चुंबकीय आघूर्ण जीरो होता है उन पदार्थों को निम्न चक्रण संकुल कहा जाता है। तो दोस्तों, यदि आपसे कोई पूछता है कि यह पदार्थ प्रतिचुंबकीय होता है या अनुचुंबकीय, तो सी एफ टी सिद्धांत की सहायता से आप बता सकते हो कि यह पदार्थ प्रतिचुंबकीय होता है। सबसे पहले आपको ऑक्सीकरण अवस्था और उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को लिखना होता है और सी एफ टी सिद्धांत को प्रदर्शित करना होता है। और अंत में क्या लिखते हैं, कोबाल्ट में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या जीरो होती, अतः यह प्रतिचुंबकीय होता है। यह निम्न चक्रण संकुल होता है क्योंकि इसका चुंबकीय आघूर्ण जीरो होता है।
सभी प्रतिचुंबकीय पदार्थ रंगहीन होते हैं, तो आप रंग के बारे में बता सकते हो। यह संकुल आयन रंगहीन होता है, कोई रंग प्रदर्शित नहीं करता है, इसके विलयन का कोई रंग नहीं होता है। तो अब हम देखते हैं चुंबकीय आघूर्ण को कैसे निकालते हैं। तो दोस्तों, इसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या जीरो होती है और चुंबकीय आघूर्ण ज्ञात करने के लिए इस सूत्र की आवश्यकता होती है। इस सूत्र को याद रखना। यहाँ पर एन का मतलब अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या होता है और अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या को यहाँ पर लिखा जाता है और इसे हल करते हैं। चुंबकीय आघूर्ण का मात्रक बोर मैग्नेटॉन होता है, संक्षिप्त में बी एम लिखा जाता है। यहाँ पर अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या जीरो होती है, तो इस एन के स्थान पर हम जीरो लिख देते हैं और इसे हल करते हैं। जीरो प्लस टू मतलब टू, और इसे जीरो के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो जीरो प्राप्त होता है। बोर मैग्नेटॉन, इस आयन का चुंबकीय आघूर्ण जीरो होता है। अब हम इस आयन की बात करते हैं तो इसमें कोबाल्ट प्लस थ्री और यहाँ पर कोबाल्ट की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस तीन होती है। इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास argon three D six four S zero होता है और इसे अभी हमने लिखा था। यहाँ पर डी उपकोष में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं। फ्लूओरिडो फ्लूओरिडो दुर्बल लिगेंड होता है और दुर्बल लिगेंड की उपस्थिति में दुर्बल लिगेंड की उपस्थिति में विपाटन ऊर्जा का मान युग्मन ऊर्जा से कम होता है। विपाटन ऊर्जा कम होती है और युग्मन ऊर्जा अधिक होती है, तो इलेक्ट्रॉन का युग्मन नहीं होगा। सभी कक्षक में मतलब ई जी और टी टू जी सभी कक्षक में एक एक इलेक्ट्रॉन भरते हैं और सबसे अंत में जोड़ा बनाते हैं। यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का युग्मन बाद में होता है, पहले प्रत्येक कक्षक में एक एक इलेक्ट्रॉन भरा जाता है। डी में छह इलेक्ट्रॉन, और जब इस धातु के समीप लिगेंड आता है तो यह डी उपकोष दो भागों में टूट जाता है, ई जी और टी टू जी। इसकी ऊर्जा कम होती है और इसकी ऊर्जा अधिक होती है। यहाँ पर छह इलेक्ट्रॉन होते हैं और इन छह इलेक्ट्रॉन को हम भरते हैं। सबसे पहले प्रत्येक कक्षक में एक एक इलेक्ट्रॉन भरा जाता है। दोस्तों यहाँ पर जोड़ा नहीं बनाते क्योंकि जोड़ा बनाने के लिए आवश्यक युग्मन ऊर्जा अधिक होती है, परंतु विपाटन ऊर्जा टी टू जी कक्षक से ई जी कक्षक में जाने के लिए आवश्यक विपाटन ऊर्जा कम होती है। तो तीन इलेक्ट्रॉन भरने के बाद चौथा इलेक्ट्रॉन यहाँ पर चला जाता है, यह पांचवा इलेक्ट्रॉन।
जब सभी कक्षक में एक एक इलेक्ट्रॉन प्रवेश कर जाता है तो उसके बाद आप इलेक्ट्रॉन का जोड़ा बना सकते हो, क्योंकि अब यहाँ पर कोई रिक्त कक्षक नहीं होता है और हमारे पास इलेक्ट्रॉन की संख्या छः होती है। और सबसे पहले टी टू जी कक्षक में इलेक्ट्रॉन भरते हैं, तो यहाँ से हम शुरू प्रारंभ करते हैं। इलेक्ट्रॉन का सबसे अंत में युग्मन होता है, तो यहाँ पर हम छह इलेक्ट्रॉन को भर चुके हैं। दोस्तों यहाँ पर यह युग्मित इलेक्ट्रॉन है, यह अयुग्मित, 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 अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या यहाँ पर चार होती है। और वे सभी पदार्थ जिनमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं, वे सभी पदार्थ अनुचुंबकीय होते हैं, चुंबक से आकर्षित होते हैं। इनके चुंबकीय आघूर्ण का मान जीरो नहीं होता है, तो इनको उच्च चक्रण संकुल कहा जाता है। वे सभी पदार्थ जिनमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं रंग प्रदर्शित करते हैं, ये पदार्थ रंगीन होते हैं और इनका चुंबकीय आघूर्ण हम निकाल सकते हैं। यहाँ पर एन का मान चार होता है, चार अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब हम इसे हल करते हैं। चार और दो छः होता है और छः को चार से मल्टीप्लाई करते हैं तो ट्वेंटी फोर आता है। और इसके चुंबकीय आघूर्ण का मान वर्गमूल चौबीस बोर मैग्नेटॉन होता है। आप चाहे तो इस चौबीस का वर्गमूल निकाल सकते हो। दोस्तों लगभग में आप उत्तर निकाल सकते हो। पच्चीस का वर्गमूल कितना होता है? पाँच। तो यहाँ पर चौबीस का वर्गमूल पाँच से बहुत कम, लगभग four point nine zero Bohr magneton होगा। तो यह लगभग में उत्तर है, आप इसका वर्गमूल निकाल सकते हो। मैं यहाँ पर इस प्रश्न को हल करके बताता हूँ। N I plus two ion का चुंबकीय आघूर्ण ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर केवल इसका चुंबकीय आघूर्ण हमें ज्ञात करना है। निकल का परमाणु क्रमांक कितना होता है? अट्ठाईस होता है, परंतु यहाँ पर निकल प्लस टू अवस्था में होता है, मतलब निकल पर प्लस टू आवेश होता है। इसका मतलब है इसमें दो इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, तो आपको दो इलेक्ट्रॉन हटाना होगा। परमाणु के बाह्यतम कोश में से इलेक्ट्रॉन को हटाया जाता है और यहाँ पर बाह्यतम कोश चार होता है, तो इसमें से दो इलेक्ट्रॉन को हटा देते हैं, three D eight four S zero. तो यहाँ पर डी उपकोश में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं।
प्रत्येक कक्षक में एक एक इलेक्ट्रॉन को भरा जाता है, पांच इलेक्ट्रॉन, उसके बाद सिक्स सेवन एट। दोस्तों यहाँ पर N I plus two ion अकेला होता है, इसके साथ कोई लिगेंड जुड़ा हुआ नहीं होता है, तो डी कक्षक का विपाटन नहीं करना, तो यहाँ पर डी कक्षकों का विपाटन नहीं होगा। अब आप इसमें चेक कर सकते हो, युग्मित, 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 और यहाँ पर दो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो आप चुंबकीय आघूर्ण ज्ञात कर सकते हो। एन के स्थान पर हम दो लिख देते हैं। छोटे कोष्टक को पहले हल करते हैं, दो प्लस दो चार, और चार को दो से मल्टीप्लाई करते हैं आठ आता है बोर मैग्नेटॉन, और इसका हम वर्गमूल निका, वर्गमूल निकाल सकते हैं। आठ का वर्गमूल कितना होता है, आप नौ का निकाल सकते हो, नौ का वर्गमूल तीन होता है, तो आठ का वर्गमूल तीन से थोड़ा कम होगा, मतलब लगभग two point nine Bohr magneton होगा, और इसे आप two point nine zero Bohr magneton लिख सकते हो। तो यह लगभग है, आप चाहे तो इसका वर्गमूल निकाल कर इसका वास्तविक मान पता कर सकते हो। यहाँ पर मैंने केवल लगभग मान को बताया। तो इस तरह से आप चुंबकीय आघूर्ण ज्ञात कर सकते हो। सी एफ टी सिद्धांत से संकुल यौगिकों के निम्न गुणों को समझा सकते हो। संकुल का रंग समझा सकते हो। वे सभी संकुल जिनमें केंद्रीय धातु में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं उनका रंग होता है, और जब सभी इलेक्ट्रॉन युग्मित होते हैं तो उनका कोई रंग नहीं होता है। रंग का कारण क्या होता है? डी डी संक्रमण। इलेक्ट्रॉन टी टू जी कक्षक से ई जी कक्षक में चले जाते हैं, परंतु कौन से इलेक्ट्रॉन? अयुग्मित इलेक्ट्रॉन। अयुग्मित इलेक्ट्रॉन टी टू जी कक्षक से ई जी कक्षक में चले जाते हैं, और इस कक्षक से इस कक्षक में जाने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जिसे विपाटन ऊर्जा कहा जाता है। इन दोनों कक्षक की ऊर्जा का अंतराल विपाटन ऊर्जा। यहाँ पर देखो, इसमें मान लेते हैं यहाँ पर अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है और एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन टी टू जी कक्षक से कम ऊर्जा वाले कक्षक से अधिक ऊर्जा वाले कक्षक में छलांग लगाता है, तो यहाँ से यहाँ जाने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होगी, इसे हम विपाटन ऊर्जा बोलते हैं। परंतु यह ऊर्जा कहाँ से प्राप्त होती? मान लो आपके पास एक संकुल यौगिक का विलयन है और इस संकुल यौगिक में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होता है, टी टू जी कक्षक में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होता है, और इस वातावरण में प्रकाश होता है। प्रकाश में सात रंगों की तरंगें होती। जब यह सूर्य का प्रकाश इस विलयन से टकराता है, सातों रंगों की ऊर्जा अलग अलग होती है। यहाँ पर संकुल आयन होता है और संकुल आयन विपाटन ऊर्जा के बराबर ऊर्जा, मतलब इतनी ऊर्जा प्रकाश से अवशोषित करता है इन सात रंगों की तरंगों में कुछ ऊर्जा की तरंगे यह संकुल अवशोषित कर लेता है। माना छह रंगों की तरंगे यह संकुल अवशोषित कर लेता है, इस ऊर्जा को अवशोषित कर लेता है, और हरे रंग की तरंग को यह अवशोषित नहीं करता है। और जिसे संकुल अवशोषित नहीं करता है, जिस ऊर्जा को संकुल आयन अवशोषित नहीं करता है, वह ऊर्जा इस विलयन से टकरा कर लौट जाती, हरे रंग की तरंगे लौट जाती और लौटने वाली तरंगे हमारी आंखों में प्रवेश करती। जैसा प्रकाश जैसी तरंगे हमारे नेत्र में प्रवेश करती, वस्तु उसी रंग की दिखाई देती। तो यहाँ पर विलयन हरे रंग का दिखाई देता है और इसे हम परावर्तित प्रकाश बोलते हैं, और यहाँ पर अवशोषित प्रकाश होता है। तो संकुल आयन प्रकाश का कुछ भाग अवशोषित कर लेते हैं और बाकी जो भाग होता है उसे परावर्तित कर देते हैं, और परावर्तित प्रकाश का रंग उस आयन का रंग होता है। और दोस्तों इसे डी डी संक्रमण कहा जाता है। अयुग्मित इलेक्ट्रॉन टी टू जी कक्षक से ई जी कक्षक में छलांग लगाता है। ये तीनों डी कक्षक होते हैं, ये दोनों डी कक्षक होते हैं। अयुग्मित इलेक्ट्रॉन डी कक्षक से डी कक्षक में छलांग लगाता है और इसे डी डी संक्रमण कहा जाता है। और जब यहाँ से इलेक्ट्रॉन इसमें जाता है तो कुछ ऊर्जा अवशोषित कर लेता है, वह ऊर्जा विपाटन ऊर्जा के बराबर होती है और शेष ऊर्जा, शेष प्रकाश परावर्तित हो जाता है, टकरा कर लौट जाता है। इस कारण संकुल आयन रंग प्रदर्शित करते हैं अयुग्मित इलेक्ट्रॉन के कारण, और इसे डी डी संक्रमण कहा जाता है। चुंबकीय गुण, वे सभी पदार्थ जिनमें युग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं प्रतिचुंबकीय होते हैं। इनमें चूंकि इनमें युग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं तो ये रंगहीन होते हैं, और इनमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं अनुचुंबकीय कहलाते हैं, रंगीन होते हैं। और इस सूत्र का उपयोग करके हम संकुल आयनों का चुंबकीय आघूर्ण ज्ञात कर सकते हैं। तो दोस्तों आप चाहे तो इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अष्टफलकीय संकुल और चतुष्फलकीय संकुल।
और साथ में इसे भी आप नोट कर सकते हो। और यदि आप इन प्रश्नों को हल करना चाहते हो तो आप इस इन इनको भी नोट कर सकते हो। और इन प्रश्नों के अलावा आप अपनी पुस्तक में उपस्थित प्रश्नों को भी हल कर सकते हो। और दोस्तों, इन सभी की पीडीएफ फाइल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। यदि आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट करके मुझे बता सकते हो।